हेलो फ्रेंड्स, आज मैं Tomato Rice बना रही हूँ। उसके लिए five tomatoes and three cup rice ले रही हूँ। टमाटोज़ को बॉईल करना है और उसके बाद इसको ठंडा करके रख लीजिए और जार में थोड़ा सा अदरक और लहसुन और ये जो ठंडा किए वाले टमाटोज़ को डाल के अच्छी तरह से ग्राइंड कर लीजिए। देखो इस तरीके से फाइन पेस्ट हो जाता है। नेक्स्ट कुकर लेके उसके अंदर थ्री टेबलस्पून ऑयल डालिए और थोड़ा सा बटर भी डालेंगे ना तो स्वाद अच्छा लगेगा, तो मैं तो नहीं डाल रही हूँ। और वन स्पून ज़ीरा, इसको हल्का सा भून लेना। और वन बिग साइज़ ऑनियन, इसको भी हल्का सा भून लेना। और ग्रीन चिलीज़, मैं फाइव ग्रीन चिलीज़ ली हूँ। चाहे तो आप तेज और बढ़ा सकते हैं, थोड़ा सा रेड मिर्च भी डाल सकते हैं। और गाजर देखा डालते कितना सुंदर लग रहा है ना गाजर, कलरफुल, और खाने में भी उतना ही मज़ा आता है। और वन कप मटर, इसको भी अच्छी तरह से भून लीजिए। तो गरम गरम खाने में कितना बढ़िया रहता है ये। मैं फेवरेट, मेरा तो फेवरेट है ये। और इसके अंदर हाफ स्पून हल्दी डालिए। और एक तेज पत्ता डाल के हल्का सा भून लेना। और हल्का सा सॉल्ट एंड धनिया पत्ता डाल के भून लेना। इसके अंदर वन स्पून गरम मसाला मिला लीजिए थोड़ा सा और इसके अंदर राइस डाल दीजिए। और मैं जो है ना ये लिक्विड क्वांटिटी ऐसी ली हूँ, वन जूस और वन वाटर। मैं थ्री कप्स राइस के लिए थ्री कप्स जूस और थ्री कप्स वाटर ली हूँ। और जूस ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ज़्यादा रहेगा ना ये चावल नहीं पकेगा। और सॉल्ट स्वाद अनुसार मैं वन एंड हाफ स्पून डाली हूँ। और इसको ढक्कन लगा के चार सीटी आने तक रख लेना। चलो अब देखते हैं। अरे वाह, कितना बढ़िया लग रहा है, कलरफुल। अभी इसको सर्विंग प्लेट में लेके गर्मा गर्म खा लीजिए, कितना मज़ा आएगा, खाने के बाद ही पता चलेगा। देखा कितना कलरफुल और बढ़िया सा Tomato Rice रेडी है। और आप लोग इसको ज़रूर बना लीजिए और मुझे कमेंट्स में बता देना ये कैसा है। ओके ओके दोस्तों, thank you.